ह्यूमर मित्रों, स्वागत है आपका gshumour पर। आशा करता हूं मैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में जैसा आप देख पा रहे हैं, हमने एक जो विद्रोहों की आपकी डिमांड पे एक जो सीरीज चल रही है, उसमें हम एक पहले वीडियो में हम सब जितने भी सारे हमारे ट्रैवल रिवॉल्ट से सभी जन जो जनजातीय विद्रोह थे उन सभी जनजातीय विद्रोहों को हम कंप्लीट कर चुके हैं। और ये वीडियोस का जो मैं आपको सोर्सेज बता दूं तो ये जो हमारा सोर्स रहने वाला है, इसका जो मॉडर्न इंडिया के लिए जो हम जो स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं बाई आईपीएस राजीव अहीर, उसमें से इन शॉर्ट नोट्स को बनाया गया है। ये शॉर्ट नोट्स इसलिए बनाया सो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बार इनका रिवीजन कर सकें और आपको पूरा ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये जितने भी मैं विद्रोह आपको कवर सारे इनफैक्ट को याद कर लेते हैं तो विद्रोह से आपका कोई क्वेश्चन गलत होने की पॉसिबिलिटी नहीं होती। ठीक है, तो हम बात करेंगे तो अगर हम पहले वीडियो में हम बात कर चुके हैं जनजातीय विद्रोहों के बारे में, ये वाले वीडियो में हम बात करेंगे सभी किसानों के द्वारा जो विद्रोह करे गए थे आधुनिक भारत में। एक और वीडियो आएगा उसमें बाकी बचे हुए जितने जन विद्रोह होंगे उन सबको हम कवर कर रहे होंगे। तीन छोटे छोटे वीडियो हमारे सारे विद्रोह हैं वो कवर हो जाएंगे। मैं इनकी बात बताऊं, ये जो टाइप करा गया जो कंटेंट है, जैसा मैंने बताया जितना भी ये सारा कंटेंट है वो स्पेक्ट्रम के द्वारा कवर करा गया है। इसको आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस बार बार आप इनको रिवाइज करें, चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लें इनका, चाहे आप अपना हैंडमेड नोट्स बनाने, जो भी करें आप बस बार बार इनको रिवाइज कर लें, इतना काफी है। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली पूछ भी लेता है कि कौन सा विद्रोह किसके लिए हुआ, प्लस ये भी पूछ लेता है, इनका कालक्रम भी पूछ लेता है कि कौन से टाइम पे कौन सा विद्रोह हुआ, उसके अनुसार हमें लगाना है। तो बिना देरी किए शुरू करेंगे हम अपना पहला नील विद्रोह, जो कि इसके नाम से ही हमें पता होता है कि नील के चक्कर में इस विद्रोह को करा गया होगा। तो हम जो डब्ल्यू एच फैमिली है उसकी तरफ मदद से अपने शॉर्ट नोट्स को देखेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसकी बात यही करेंगे कि भाई जो नील विद्रोह है ये कब होता है। तो अठारह सौ उनसठ से साठ वाले टाइम पर हमारा नील विद्रोह होता है। कहाँ होता है, इसका क्षेत्र कौन सा रहता है? तो बंगाल का जो नदिया जिला है वहां पर जो गोविंदपुर गांव है वहां पर हमारा नील विद्रोह होता है। कारण क्या था, ये विद्रोह होता क्यों है? तो जो नॉर्मली जब जो वहाँ के जो धान किसान उगाते थे, जो जो चावल की खेती जो किसान करते थे, उनसे जबरन नील की खेती कराई जा रही थी। क्यों खेती कराई जा रही थी भाई? जो नील की जो डिमांड थी यूरोपियों की, उस डिमांड को पूरा करने के लिए, ठीक है। लेकिन हम लेटर ऑन देखते हैं कि जब जब यूरोपीय देशों में जब डाई का विकास हो जाता है तो फिर जो है किसान की जो नील है उसकी डिमांड कम हो जाती है, और इन सारी क्रियाविधियों के बाद हम देखते हैं कि जो नील विद्रोह है वो शुरू हो जाता है। नेतृत्वकर्ताओं की बात करें कि भाई किसके द्वारा लीडरशिप करी जा रही थी, तो दिगंबर और विष्णु विश्वास, इनके द्वारा, दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास, इनके द्वारा ये जो नील विद्रोह है इसकी जो है लीडरशिप करी जा रही थी। कुछ अन्य तथ्य इसके बारे में हम जान लेंगे। तो ये है जो नील विद्रोह है अठारह सौ उनसठ साठ में जो होता है, ये किसानों द्वारा पहला सफल विद्रोह होता है हमारा, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके लिए। और हम बात करेंगे तो एक बहुत ही फेमस जो पत्र है जिसकी हम बात करेंगे, नीलबंधु के द्वारा, नीलबंधु जो मित्र हैं उनके द्वारा एक नील दर्पण नाम का जो पत्र है, एक रचना है इनकी नील दर्पण। तो इसी नील दर्पण में जो नील जो किसान थे इनकी जो दुर्दशा है, उनकी जो पीड़ा है, उसके बारे में हमें यहाँ पर उल्लेख दिखाई देता है, ठीक है। और यहाँ पर हम अगर पत्रों के स्तर पर देखें तो जो हिंदू।
हिंदू पैट्रियट जो पत्र पत्र है उसके द्वारा भी नील विद्रोह जो आंदोलन होता है इसको समर्थन करा जाता है। तो ये सारे फैक्ट देख लिए हमने नील विद्रोह के बारे में। अगर आप इन सारे फैक्ट को याद कर लेते हैं तो कोई क्वेश्चन गलत होने की आपके पास संभावना नहीं बचती है। इसी प्रकार हम अपना अगला विद्रोह बात करेंगे पावना विद्रोह के बारे में। तो देखेंगे कब होता है ये, तो अठारह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ छिहत्तर वाले टाइम पे होता है। कहाँ होता है हम ये देखें तो बंगाल का जो पावना वाला एरिया है, बंगाल के पावना में ये विद्रोह में दिखाई देता है। कारण क्या था, ये क्यों होता है पावना विद्रोह? तो देखिए ज्यादातर जो विद्रोह होंगे किसानों के विद्रोह होंगे। आपको एक बेसिक चीज बता देता हूँ, किसानों का विद्रोह क्या होता है। कृषक की देखिए कमाई तो बहुत ज्यादा होती नहीं किसान की, जो छोटा किसान है, अब वो क्या करेगा, पूरे फसल चक्र में अपने पूरे सीजन में जो है इनपुट देगा फसल में अपने में। अब वो पैसा लाएगा कहाँ से इनपुट देने के लिए? साहूकारों से कर्जा उठाएगा। उस टाइम पर इतना औपचारिक ऋण की व्यवस्था तो होती नहीं थी, तो साहूकार और जो जमींदार होते थे, बस यही इनके मेन कारण होंगे कि साहूकार बहुत ज्यादा ऋण जो ऋण देंगे बहुत ज्यादा ऊंची ब्याजों पर देंगे और ऋण दुष्चक्र में अपने जो किसान है ये बेचारे फंसे रहेंगे। उसी प्रकार जो जमींदारों का शोषणकारी रवैया है इसके खिलाफ भी हम सारी चीजें देखते हैं। तो जितने भी हमारे जो किसान विद्रोह मिलेंगे वो आसपास साहूकार और जमींदारों की जो समस्या है उन्हीं के आसपास हमें दिखाई देते मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जमींदारों के द्वारा रवैया था, इसके लिए इस विद्रोह को कराया जा रहा था। साहूकार और जो इसमें कराया गया था, तो जो साहूकार और जो जमींदारी परेशान कर रहे थे, इसकी क्रियाविधि में क्या होता है, जब पावना विद्रोह होता है तो जो साहूकार और जो ऋण देने वाले जो ये लोग थे, इनकी जो डिक्रियां और जो दस्तावेज थे जिनमें ये अपना ऋण का लेखा जोखा करते थे, उन सारे दस्तावेजों को छीन से उन दस्तावेजों को जला दिया गया था, ठीक है। आगे हम बात करेंगे तो इसका नेतृत्व किसके द्वारा कराया गया, तो ईशान चंद्र राय, केशव चंद्र और शंभुनाथ पाल, इन जैसे लोगों के द्वारा इस जो आंदोलन है इसका नेतृत्व करा जाता है। इसमें एक नारा दिया गया, अगर हम बात करें तो हम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ महारानी के रैयत होना चाहते हैं, यानी कि ये बोला था इन्होंने कि भाई हम, हम लोग जो है, जो कोई साहूकार है और कोई भी जो बीच में जमींदार वगैरह हैं, हम उनकी गुलामी नहीं करेंगे। ये यहाँ पर एक्चुअली जो महारानी का मतलब ये है कि जो ब्रिटिश शासन के प्रति जो थोड़ा सा भक्ति वाला भाव था वो यहाँ पर दिखाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम आगे बात कर रहे हैं दक्कन विद्रोह के बारे में। तो काफी फेमस है, काफी दंगा यहाँ पर दक्कन दंगे के नाम से भी इसको जानते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह जला दिए गए थे, जो हिसाब किताब ये रख रहे थे, तो इसे आप लिंक कर सकते हैं। टाइम पीरियड देखेंगे हम, दक्कन विद्रोह कब होता है, तो ये काफी पूछा जाता है अठारह सौ चौहत्तर से अठारह सौ पचहत्तर में। कहाँ, तो सीधी सी बात है दक्कन वाले एरिया में। दक्कन कहाँ, महाराष्ट्र का पुणे और अहमदनगर जो जिला है वहां पर ये विद्रोह में दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि भाई साहूकारों के खिलाफ बहुत ऊंची ऋणों पर ये लोग इनको बहुत ऊंचे ब्याज दरों पर ये ऋण दे रहे थे। अब और एक और कारण ये था कि जब मान लीजिए अमेरिकन सिविल वॉर होता है और अमेरिकन सिविल वॉर जो है समाप्त हो जाता है, तो उसके बाद जो कॉटन है उसका निर्यात बहुत कम हो जाता है, ठीक है। देखिए जो एक्सपोर्ट है वो तो कम हो जाता है, लेकिन जो गवर्नमेंट के द्वारा फिर भी बहुत ज्यादा भू राजस्व है वो, वो वसूली जारी रखी जाती है। तो इसके जो विरोध में ये दक्कन में विद्रोह हो जाते हैं, ठीक है। इसमें होता क्या है, ये जितने भी सूदखोर और जमींदार और ये सारे जो साहूकार लोग थे, इन सब के डॉक्यूमेंट्स को लेके जला दिया गया, ठीक है। और ये जो जमींदार और जो साहूकार थे, इनकी नाई धोबी सेवा बंद कर दी गई, यानी कि कोई नाई इनके यहाँ बाल काटने नहीं जाता था, कोई धोबी इनके कपड़े नहीं धोता था, इनका बहिष्कार कर दिया गया और मजदूरी से भी मना कर दिया गया, ठीक है। जो लोग, जो किसान इनके यहाँ मजदूरी करते थे, उन्होंने मजदूरी करने से भी मना कर दिया। ये कार्यक्रम सारे दक्कन विद्रोह में हुए।
और इसके परिणाम की हम बात करें तो इसमें थोड़ी राहत जब मिलती है जब सरकार के द्वारा दक्कन कृषक राहत अधिनियम अठारह ये पास कर दिया जाता है और इसमें जो है इनसे कुछ संरक्षण किसानों को प्रदान करा था। तो मोस्ट इंपोर्टेंट जितने भी सारे फैक्ट हैं हमने सबको कवर कर लिया। इसके अलावा आपको कुछ भी देखने की दक्कन विद्रोह के बारे में जरूरत नहीं है। अगला हम विद्रोह देखेंगे तो पागलपंथी विद्रोह के बारे में बात कर रहे होंगे। अगर इसका टाइम देखें, सॉरी इसका हम एरिया देखें कि कहाँ होता है, तो उत्तरी बंगाल में ये जो विद्रोह वो हमें दिखाई देता है। पागलपंथी की बात करें तो एक अर्ध धार्मिक जो है प्रवृत्ति वो लिए होता है, ठीक है। अगर नेतृत्व की हम बात करेंगे तो इसका नेतृत्व कौन करते हैं, करम शाह और उनके बेटे जो टीपू शाह हैं उनके द्वारा इसका नेतृत्व करा जाता है। कारण क्या था, सिंपल सा जमींदारों के द्वारा शोषण। और समाप्त कब होता है, अठारह सौ पचास। इसके बारे में डेटा नहीं है, शुरू कब होता है, बस एक दो थोड़े बहुत टाइम के लिए चला था, तो उनचास पचास वाला वो टाइम ही आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए पागलपंथी हो गया हमारा। अगला हम बात करेंगे मोपला विद्रोह, द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो किसान विद्रोह हम आते हैं उनमें से मोपला विद्रोह सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आ, हम बात करेंगे कब हुआ था ये, तो उन्नीस सौ इक्कीस के में। इसकी जो टाइम है इंपॉर्टेंट है, यूपीपीसीएस में से क्वेश्चन आ भी रखा है, तो इसका जो टाइम है हमें वो ध्यान रखना है कि जो मोपला विद्रोह है उन्नीस सौ इक्कीस में आता है। कहाँ होता है, तो भाई जो केरल का मालाबार तट है, यानी कि अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर मैपिंग के थ्रू बताऊं तो अगर ऐसे हम करके बनाएंगे तो यहाँ पर ये जो केरल का मालाबार तट बनेगा, यहाँ पर जो मोपला लोग रहते थे, ये मोपला कौन थे, ये जो आ, मुस्लिम जो किसान थे, निम्न जाति के जो किसान थे, उनको मोपला बोला जाता था। तो इन्हीं मोपला के किसानों को, किसानों के द्वारा ये जो है विद्रोह होता है, है ना। इसके कारण की बात करेंगे तो जो मोपला मैंने जो किसान बताए थे ना, ये इस्लामिक थे और निम्न दर्जे के थे, ठीक है। इनका उच्च दर्जे के, अब यहाँ पर दो चीजें देखी जाती हैं, महाजन और जमींदारों के विरुद्ध ही ये करा गया था। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो महाजन और जमींदार थे वो उच्च वर्ग के और हिंदू लोग थे, ठीक है, हिंदू लोग थे। तो ये इसे ऐसे एंगल से भी देखा जाता है कि हिंदू वर्सेस मुस्लिम, इस एंगल से भी देखा जाता है। लेकिन बेसिक चीजें अगर हम देखेंगे तो निम्न दर्जे के किसान थे और सामने थे महाजन और जमींदार, इनके विरुद्ध में ये जो मोपला विद्रोह होता है। नेतृत्व की बात करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट है मुदलियार के द्वारा इसका नेतृत्व करा जाता है। लेटर हम देखते हैं जो खिलाफत के नेता हैं उनका समर्थन भी करा जाता है, ठीक है। क्योंकि बात कर रहे हैं जो खिलाफत आंदोलन चल रहा होता है नाइनटीन नाइनटीन वाले टाइम पर, उन्नीस सौ बीस वाले टाइम पर जब हम देखेंगे तो खिलाफत वाला टाइम भी सत्रह अठारह है, वही इसी ऑलमोस्ट सही टाइम होता है। तो जितने भी अली बंधु वगैरह होते हैं, गांधी जी होते हैं, उन सबका समर्थन इसको मिलता है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे किसान सभा आंदोलन की ओर। हम देखेंगे कब होता है, तो उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ उन्नीस वाले टाइम पर हमें ये होता है। कहाँ होता है, तो अवध का क्षेत्र, मोस्टली देखेंगे हम प्रतापगढ़ में एक गांव होता है, वहां पर ये जो किसान सभा आंदोलन है ये हमें दिखाई देता है। क्यों होता है भाई, जमींदार और जो ताल्लुकदार है उनके विरुद्ध, यानी कि बेसिक जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई थी सारी वही। नेतृत्वकर्ता इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो गौरीशंकर मिश्र, इंद्र नारायण द्विवेदी और इन, इनके द्वारा इसका नेतृत्व करा जाता है। इसमें और कार्यक्रमों की बात करें तो वही वही वाली चीज, भाई किसान के पास और क्या है, वही नाई धोबी और जो मजदूरी करेंगे वो, और सामाजिक बहिष्कार। सामाजिक बहिष्कार का मतलब ये भाई कोई किसी दुकानदार के पास जा रहे हैं वो सामान नहीं देगा, नाई अपने बाल काटने नहीं जाएगा, और ये धोबी है इनके कपड़े नहीं धोएगा, ये सारी सेवाएं इनको नहीं प्रदान करी जाएंगी। तो ये सारी गतिविधियां हमें इस आंदोलन में दिखाई देने को मिलती हैं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे एक आंदोलन, ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं बार बार। कब होता है? 1921 से 22 वाले टाइम पर ये होता है। कहाँ होता है? तो ये जो हम पिछला हमने देखा जो अवध का जो हम देख रहे थे जो किसान सभा आंदोलन था, यही किसान सभा आंदोलन जो कि हमने देखा पहले कहाँ, ये जो प्रतापगढ़ और अवध वाले एरिया में चल रहा था, यही किसान सभा आंदोलन को देखेंगे हम हरदोई, बहराइच और सीतापुर जो कि उत्तर प्रदेश के जिले हैं, इन्हीं में एक आंदोलन के रूप में वही जो आंदोलन है वही हमारा आंदोलन चल रहा था, ठीक है। अब कारण है इसका, तो किसानों का कारण एक इनमें से ये था कि किसानों का जोत भूमि पर उनका दखल संबंधी अधिकार नहीं दिया गया था, किसानों को बहुत ज्यादा लगान ली जा रही जा रही थी, कर वसूला जा रहा था, भेंट वसूले जा रहे थे और जबरन जो मजदूरी भी इन किसानों से कराई जा रही थी। नेतृत्वकर्ता की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, मदारी पासी के द्वारा इसका नेतृत्व करा जाता है। एक इंपॉर्टेंट इसके बारे में जानने वाली ये चीज भी है कि भाई इसमें जो छोटे किसान हैं और जमींदार कुछ लोग थे, इनमें से कुछ मात्रा में ये लोग भी इस जो आंदोलन होता है इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। चलो अब एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा जो आंदोलन आता है बारदौली सत्याग्रह, बहुत फेमस है, क्वेश्चन यहाँ से बहुत ज्यादा बनते हैं। तो टाइम पीरियड आपको ध्यान रखना है, 1928 वाला 1928 वाला टाइम है, इस टाइम पर बारदौली हमारा सत्याग्रह होता है। क्यों करा गया भाई? गुजरात में जो सूरत है हम वहां पर देखेंगे कि किसानों की फसल बर्बादी हो जाती है, उसके बाद भी उनसे जो है रेवेन्यू वसूलने का काम कंटिन्यूअसली रखा जाता है, यानी कि लगान में वृद्धि बहुत ज्यादा थी, ऑलमोस्ट जो उनसे 30% लगान वसूला जा रहा था, लेकिन जबकि जो है फसल वृद्धि नहीं बल्कि फसल में नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा था, ठीक है। तो ये जो मांग थी, इस मांग के विरुद्ध में ही ये इसको ये आंदोलन है बारदौली सत्याग्रह यहाँ पर करा जा रहा था, ठीक है। तो कहाँ? तो सूरत में जो बारदौली तालुक था वहीं पर इस आंदोलन को करा जा रहा था। नेतृत्व तो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाएगा, the most important point इससे यही है कि वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा इस आंदोलन का नेतृत्व करा जा रहा था। और वल्लभ भाई पटेल जी ने एक कमेटी की जो पत्र भी लिखा था सरकार को, एक कमेटी का भी यहाँ पर गठन हुआ था। लेकिन जो सबसे ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन वो पूछा जाता है कि यहाँ पर ये बारदौली आंदोलन के दौरान ही वहां की महिलाओं के द्वारा जो लोकल महिलाएं थी उनके द्वारा पटेल जी को सरदार की उपाधि दी जाती है। तो तभी से सरदार वल्लभ भाई पटेल इनको पूरे नाम से जाने लगा। तो ये जो तीन तीस परसेंट की बात हो रही थी ना, तो अब हम देखेंगे इस आंदोलन का भाई सत्याग्रह का परिणाम क्या होता है। तो परिणाम होता है गवर्नमेंट के द्वारा ब्रूमफील्ड और मैक्सवेल के द्वारा जांच कमेटी का गठन करा जाता है। और ये जांच कमेटी ये पाती है कि भाई अब तक हम जो तीस परसेंट जो लगान है जिसकी हम वसूली कर रहे थे ये सही नहीं था, ये गलत था, ठीक है। और उसके बाद तो इस कमेटी की रिपोर्ट के बाद देखते हैं हम कि जो लगान है उसको घटा के छह परसेंट कर दिया जाता है। तो ये सारी जो सफलताएं देखी गई थी बारदौली सत्याग्रह में। अंतिम उनकी आंदोलनों की ओर है, यहाँ पर तिबागा आंदोलन के बारे में बात करेंगे। कब होता है? 1946 में, यानी कि बिल्कुल हमारे स्वतंत्रता वाले वर्ष से एक वर्ष पूर्व ही। कहाँ होता है? बंगाल में होता है। क्यों होता है? यहाँ पर फ्लाउड कमीशन की जो सिफारिश है ये मनवाने के लिए किसान अड़े हुए थे। अब फ्लाउड कमीशन ने क्या सिफारिशें दी थी? तो ये सिफारिशें दी गई थी कि जो बटाईदारों की मांग थी भू किराए के रूप में, ठीक है, यानी कि एक तो किसान होता था, एक बटाईदार होता था। तो जो भूमि का जो किराए के रूप में जो जुताई का भाग आधा आधा दिया जाता था पहले, यानी कि किसानों के पहले ये था कि आधा किसान भाग जो होगा भूमि के किराए का, मान लीजिए मैं एक किसान हूं और मैं एक भूमि पर किराए पर कृषि कर रहा हूं, तो आधा भाग मेरे पे रहेगा, आधा भाग जो भूमि का मालिक है उस पर रहता था पहले। लेकिन फ्राउड कमीशन ने यह बात बोली थी कि भाई इस आधे आधे को कम करके एक तिहाई हो जाना चाहिए, यानी कि वन थर्ड मिलना चाहिए, ये जो इसके जो मालिक रहेंगे बटाईदार होंगे उनको, ठीक है, बाकी टू थर्ड जाना चाहिए ये इन जो किसान है इनको जाना चाहिए, ये मांग थी इसमें, है ना। तो नेतृत्वकर्ता की हम बात करेंगे तो कंपाराम और भवन सिंह दो व्यक्तियों के द्वारा इसका नेतृत्व करा जाता है और इसी में कुछ नारे दिए गए थे इसी तेभागा आंदोलन में। तेभागा चाई, तेभागा चाई का मतलब कि जो तिहाई हिस्सा है वो हम चाहते हैं, ठीक है। तेभागा चाई और इंकलाब जिंदाबाद जैसे नारे इस आंदोलन में लगाए गए। फाइनली होता क्या है, 1949 में जो बर्गदार एक्ट है इसमें किसानों की मांगों को स्वीकार कर लिया जाता है और ये जो है आंदोलन है समाप्त हो जाता है, ठीक है। लास्ट में हम देख रहे हैं हमारा तेभागा आंदोलन। देखो इनसे क्रम भी लगाने को आता है ना, तो जो तेलंगाना और तेभागा आंदोलन है ये जरूर उसमें पूछे जाते हैं। तो तेलंगाना आंदोलन कब होता है? आजादी के पहले से और बाद तक स्टार्ट रहता है, छियालीस से इक्यावन तक ये शुरू होता है। कहाँ? उस टाइम पर जब हम देखेंगे हैदराबाद जो रियासत होती है तेलंगाना, उस टाइम पर हैदराबाद रियासत का भाग होता था, तो हैदराबाद की रियासत में ये हमें आंदोलन देखने को मिलता है। क्यों होता है भाई? वहां पर किसानों का जमींदार समर्थक पुलिस और उनके गुंडों के प्रति हमें ये देखा जाता है, यानी कि किसानों का किसानों का ये आंदोलन होता है, उनके जो जमींदारों के समर्थक जो पुलिस होते हैं और उनके गुंडे होते हैं उनके प्रति इस आंदोलन को करा, करा गया था। तात्कालिक कारण इसका मेन इंपॉर्टेंट ये था क्योंकि कुमारैया एक व्यक्ति थे वहां पर, उनकी हत्या पुलिस के द्वारा कर दी गई थी। इसी संबंध में वहां पर जो किसान थे उनके उनके द्वारा ये तेभागा आंदोलन, जो तेलंगाना आंदोलन है, इसके जो है विरोध करा जा रहा था इस, इसके रूप में, ठीक है। तो इस तरह से जितने भी कृषक आंदोलन थे सभी कृषक आंदोलनों को हमने शॉर्ट नोट्स के द्वारा बना लिया गया है। शॉर्ट नोट्स का इंपॉर्टेंस आपसे छिप नहीं सकता, बहुत सारे टॉपर्स के द्वारा भी आपको शॉर्ट नोट्स की जो महत्वता है वो बताई गई होगी। तो बहुत सारे शॉर्ट नोट्स आपको gshumour पर ऐसे ही अवेलेबल होते रहेंगे, अच्छी अच्छी चीजें आपको बहुत यहाँ पर मिलती रहेंगी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आगे ही हमारा साथ बनाए रखने के लिए gshumour को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें, जो वीडियोज हैं हमारे वीडियोज हैं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और gshumour को सब्सक्राइब तो जरूर ही कर दें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, ध्यान रखिए, तब तक टेक केयर, जय हिंद।